राजस्थान के पहले ट्रॉमा सर्जरी विशेषज्ञ डॉक्टर दिनेश गोरा का इंटरव्यू। एस एम एस अस्पताल जयपुर में तैनात राजस्थान के पहले ट्रॉमा सर्जरी विशेषज्ञ डॉक्टर दिनेश गोरा पुलिस दिवस के कार्यक्रम में भाग लेने गत दिनों धौलपुर आए, जहां हमारे गेस्ट रिपोर्टर व आर ए सी छठी बटालियन धौलपुर में तैनात डॉक्टर परमेश चंद पाठक ने आमजन के हित में जीवन से जुड़ी महत्वपूर्ण जानकारी लोगों तक पहुंचाने के लिए डॉक्टर गोरा से विशेष बातचीत की। देखिए डॉक्टर दिनेश गोरा का एक्सक्लूसिव इंटरव्यू। आपको बता दें कि doctor Dinesh Gora M B B S, M S और एम सी एच हैं, जिन्होंने एम्स नई दिल्ली से मेडिकल की पढ़ाई की है।
नमस्कार, मैं डॉक्टर परमेश चंद पाठक। आज हम चर्चा करेंगे डॉक्टर दिनेश गोरा से, जो कि जयपुर के चौमू तहसील में कचौलिया गांव है, जहां उनका जन्म हुआ और फिर उन्होंने एम एस की degree S M S medical college से प्राप्त करी और उसके बाद एम सी एच ट्रॉमा की डिग्री उन्होंने अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान दिल्ली से प्राप्त करी और दिल्ली से ये डिग्री प्राप्त करने के बाद वो राजस्थान के पहले ट्रॉमा सर्जन बने और वर्तमान में उनकी नियुक्ति एस एम एस के ट्रॉमा सेंटर में सहायक आचार्य के रूप में। आज हम उनसे जानेंगे कि किस तरीक़ा से सड़क हादसों में होने वाली मृत्युएं और पॉलीट्रॉमा के जो केस हैं वो हमारी युवा सोसाइटी को, हमारे सामाजिक जनजीवन को कैसे अस्त व्यस्त कर रहे हैं और हम उसके लिए क्या कर सकते हैं।
नमस्कार नमस्कार।
तो हम आपसे जानना चाहेंगे कि आप बताइए कि किस तरीक़ा से आज समाज के लिए जो ट्रॉमा है वो एक बड़ी चैलेंज के रूप में, सड़क हादसे जो हैं वो आज बड़े चैलेंज के रूप में समाज के सामने है। और सुनने में तो ये भी आता है कि किसी भी जो कारण है मृत्यु का, हार्ट अटैक वगैरह हैं और अन्य अन्य कारण हैं, उनसे भी ज़्यादा बड़े कारण के रूप में आज ये रोड ट्रैफिक एक्सीडेंट से होने वाली मृत्युएं उभर रही हैं। आप इसके बारे में क्या हमें बताएंगे?
हाँ, ये आ, बिल्कुल सही बात है। जो डब्ल्यू एच ओ के और नेशनल क्राइम ब्यूरो अपने इंडिया से जो डेटा है उसके अकॉर्डिंग जो यंग एडल्ट्स है अट्ठारह से पैंतीस साल की उम्र में, उसमें मृत्यु का जो मुख्य कारण है वो ट्रॉमा ही है। जैसा देखते हैं कि ये आयु वर्ग परिवार हो चाहे समाज हो, उसकी एक रीढ़ की तरह काम करता है। इसमें ज़्यादातर बाहर कमाने जाने वाले या परिवार चलाने वाले लोग हैं, तो इनकी मृत्यु दर का सबसे मुख्य कारण आज ट्रॉमा उभर के आ चुका है। तो ये बड़ा चिंता का विषय है।
आप बताइए कि ट्रॉमा में मृत्यु तो हो ही जाती है और मृत्यु के बाद जो लोग शेष रह जाते हैं वह हमारी अर्थव्यवस्था और सामाजिक जीवन को किस तरीक़ा से प्रभावित करते हैं?
ट्रॉमा बेसिकली अपन इस पे बात करें तो ट्रॉमा जो मैनेजमेंट है जिसका हर समय कीमती है, जो क्रैश साइट से लेके जो एक्सीडेंटल साइट है वहाँ से लेके रिहेबिलिटेशन यानी इलाज हुआ, बच गए और वो बिल्कुल सोसाइटी में वापस रीइंटीग्रेट हुआ यानी कि सोसाइटी में वापस काम करने लायक बना, तब तक का हम देखें तो काफ़ी कुछ ऐसा होता है कि उसमें आ, कुछ आ, अपन जोड़ पाए या कुछ और सुधार कर पाए तो आ, जो हॉस्पिटल्स पे बर्डन है, जैसे टाइमली पहुंचे तो उसका आई सी you time कम हो, जल्दी उसकी सर्जरी या ट्रीटमेंट मिल जाए तो उसका हॉस्पिटल का टाइम कम हो, तो ओवरऑल अपने सिस्टम पे उसका बर्डन कम पड़े।
मैं देख रहा था आपके बारे में, जब मैं देख रहा था तो ये भी मेरे संज्ञान में आया कि एम्स से ट्रेनिंग करने के बाद आपकी नियुक्ति सहायक आचार्य के रूप में ट्रॉमा सेंटर में हुई और उसके बाद से जब आपने ट्रॉमा सेंटर का चार्ज संभाला तो मृत्यु दर में भी एस एम एस में जो भर्ती मरीज थे उनकी मृत्यु दर का भी आंकड़ा आपके समय में कम हुआ है। तो ये क्या सब कुछ है, इसके बारे में भी आप हमें बताएं।
हाँ, ये ये बिंदु मैं ज़रूर आपको बताना चाहूँगा। इसमें एस एम एस के हॉस्पिटल एडमिनिस्ट्रेशन का काफ़ी योगदान रहा। उन्होंने ये चीज़ को समझा कि हाँ सच में हमें एक ट्रॉमा सर्जन की ज़रूरत है। उन्होंने एक नया जो डिपार्टमेंट है वो एस एम एस में बनाया और उसमें पॉलीट्रॉमा का basically in charge trauma surgery विभाग के यहाँ दिया गया, जिसमें रेजिडेंट्स को मिला के टीम तैयार हुई। और उसके बाद में हमारी अप्रोच ये हुई कि ट्रॉमा सेंटर में जो भी नया एडमिशन होता है उसकी हम हेड टू टो पूरा एग्जामिन करके उसको सही जगह सही राइट टाइम राइट प्लेस पे ट्रीटमेंट पे पहुंचाए। तो देखने में आया कि विद इन थ्री मंथ्स, तीन महीने के अंदर ही ये सब बेसिक चीज़ें करने से जो टीम वर्क है, विभिन्न जो विभाग है उनके साथ कोऑर्डिनेशन है, उस चीज़ को लेके और रिजल्ट सामने वो हमारे लिए भी चौंका देने वाले थे कि मृत्यु दर जो थी वो साठ परसेंट तक कम निकल के आई। और इसके अलावा जो नाखुश होके ट्रीटमेंट को प्राइवेट या कहीं और लौट जाते थे उन मरीजों में भी पचास से साठ परसेंट की गिरावट हुई। तो इसका पूरा एक ट्रॉमा मैनेजमेंट हमारा टीम वर्क रहा, विभिन्न विभागों के साथ अच्छा कोऑर्डिनेशन रहा और हम इस पे और अधिक कोशिश कर रहे हैं, टीम को और अच्छी बनाने की कोशिश कर रहे हैं।
तो मतलब आप कहना चाह रहे हैं कि पूरा एक टीम वर्क है और टीम वर्क के साथ साथ क्या आपने वहाँ के स्टाफ को भी जो ट्रॉमा में लगता है उसको भी प्रशिक्षित किया?
हाँ, इसमें हमने रेजिडेंट चिकित्सकों पे काफ़ी फोकस किया, क्योंकि जो मरीज इमरजेंसी में जहाँ पहुँचता है वहाँ से लेके और डिस्चार्ज तक एक रेजिडेंट उससे हमेशा जुड़ा रहता है। रेजिडेंट चिकित्सक स्टाफ की ट्रेनिंग, स्टाफ को राउंड्स पे और समझाना, उनकी टीचिंग करवाने का काम हम वो एक रेगुलर प्रोसेस है वो हम करते रहते हैं। और इस पे ट्रेनिंग वाला और जो लर्निंग वाला पार्ट है मरीज बचाने के लिए उस पर काफ़ी फोकस रहता है।
अब मैं ये भी देख रहा हूँ कि आपने राजस्थान के दूर दराज के इलाकों में जाकर के समुदाय आधारित जो ट्रॉमा की ट्रेनिंग है, बेसिक लाइफ सपोर्ट की ट्रेनिंग है, वो चाहे पुलिस स्टाफ हो चाहे आमजन हो, उसको भी देना शुरू किया है। तो इसके पीछे आपका क्या उद्देश्य है, इसके बारे में थोड़ा सा विस्तार से बताइए।
देखो, मेरा मानना ये है कि ट्रॉमा मैनेजमेंट कोई वन मैन शो नहीं है, ये एक टीम वर्क है और ये क्रैश साइट से ही स्टार्ट होता है। वहाँ से उनको उठाने वाला चाहे पुलिस वाला हो, चाहे फर्स्ट रिस्पॉन्डर हो, ट्रांसपोर्ट वाले, एम्बुलेंस वाले हो या इमरजेंसी में डील करने वाले डॉक्टर्स हो, स्टाफ हो, ये इस उसकी जान बचाने वाले हीरोइक वर्क का सभी पार्ट है। तो मुझे लगता है कि जो क्रैश साइट से ही यदि इलाज का सही तरीके से इलाज मिलना शुरू हो तो ये ओवरऑल जान भी बचाएगा, अपने सिस्टम पे जी डी पी मान लो या वर्क वो बर्डन मान लो हेल्थ पे, वो भी काफ़ी मजबूती से कम करेगा। और जान बचना अपने आप में एक जान बचना एक परिवार बचाने के बराबर होता है, क्योंकि एक जान जो बिल्कुल जवान हम मानते हैं, कमाने वाला मानते हैं, एक परिवार की चली जाती है। तो ऐसे बहुत से उदाहरण हैं, एक आम जन के आसपास भी उदाहरण मिलेंगे कि वो परिवार गरीबी में और दुख में हमेशा के लिए अगली पीढ़ी तक के लिए डूब गया। तो ये एक एक जान बचाना बहुत कीमती है। इसमें ये डेटा को सुधारने के लिए जितनी मेहनत हो, जितना हो, हम और हमारी टीम कोशिश करेंगे जितने लोग बन पड़े इसमें जुड़ सके उतना करने की कोशिश कर रहे हैं।
कोई ऐसा केस हो जो आपके बहुत दिल के नज़दीक रहा हो कि हाँ भाई कि ये व्यक्ति समय से पहुंचा और इसकी हमने जान बचाई, तो कोई एक संक्षेप में आप बता पाएँ।
हाँ, जान बचाने वाले तो आ, केसेस काफ़ी आते रहते हैं, वो करते भी है, लेकिन जो जान चली जाती है वो हमें ज़्यादा मजबूर कर देता है सोचने पे। अभी मैं आपको रिसेंट ही उदाहरण बताऊं तो टोंक में आ, पुलिस की ही कोई दबिश में आ, एक जवान को गोली लगी थी। आ, दिन वो आ, था जब आ, अपने प्राइम मिनिस्टर मोदी जी और मैक्रो जो फ्रांस के प्राइम मिनिस्टर थे उनका रोड शो था जयपुर में। तो उस दिन की ये बात है, उस दिन टोंक में ये हादसा हुआ, वहाँ से ग्रीन कॉरिडोर के साथ उसको लाया गया, बहुत ही जल्दी, जितना जल्दी हो सकता है उसको एस एम एस शिफ्ट किया गया, हमारी टीम को अलर्ट किया गया। हम उस का मतलब पहले से अलर्ट पे थे, पर जैसे ही मरीज पहुंचा उसका बी पी वगैरह बिल्कुल भी आ, नहीं था। तो एक चीज़ मेरे समझ में आई कि उसका जो खून बह रहा था वो खून बहना रुका ही नहीं। बहुत ही छोटी चीज़ है, जैसे जो गन शॉट वुंड था उसमें यदि वो कोई कपड़ा, बैंडेज, रुमाल कुछ फंसा के दबाव बना के यदि वो ब्लीडिंग रोक पाते, उन्होंने जस्ट उसको कवर कर दिया। मैं ये नहीं कह रहा उसमें कोई किसी को गलती है या कुछ है, लेकिन ये नॉलेज की कमी है कि हम पुलिस वालों को ये समझा पाते या पहुंचा पाते कि ट्रॉमा को आप सबसे ज़्यादा ट्रांसपोर्ट में डील करते हो, तो आप लोगों को ये पता होना चाहिए कि ब्लीडिंग रोकना उतना ही ज़रूरी है। उसको हम ऑपरेशन में लेके गए, कुछ टाइम बी पी आया, लेकिन वो ऑलरेडी इतना रक्त बह चुका था कि उसको फिर बारह घंटे बाद हम बचा नहीं पाए। लेकिन ऐसे केसेस मजबूर करते हैं कि हमें जो समुदाय के अंतिम छोर है जहां एक्सीडेंट्स होते हैं वहां पे जाके ट्रेनिंग नहीं की तो वो गोल्डन आवर तो उनका वहीं निकल जाता है। हमारे पास तो गोल्डन आवर के बाद आते हैं, तो वो भी एक टीम का हिस्सा है, वो भी उस हीरोइक वर्क का हिस्सा है। तो उनको भी हम कोशिश करेंगे जितना जहां तक ट्रेंड कर पाए, एक दो दस बीस पचास भी जान बचती है तो वो एडोन ही होगी हमारे काम में।
मतलब आप ये कहना चाह रहे हैं कि जो एक्सीडेंट हुआ है या कोई भी इंसिडेंट हुई है, वो जिस जगह पर घटित हुई है उस जगह पर ही फर्स्ट रेस्पॉन्डर तैयार करना आपका लक्ष्य है।
बिल्कुल बिल्कुल, और मैं चाहूँगा कि इसमें सरकार, डिफरेंट एन जी ओज एक मिलके कॉमन प्लेटफॉर्म पे आए, और जैसे बिहेवियर अपना स्कूलिंग से पड़ता है वैसे ही हर किसी का इंटीग्रल बिहेवियर में ये हो कि कहीं भी एक्सीडेंट हुआ है तो उसको क्या करना है, उसको ये पता होना चाहिए कैसे ट्रांसपोर्ट करना है, कहाँ ट्रांसपोर्ट करना है, जो छोटे मोटे रक्त स्राव है उनको कैसे रोक सकते हैं, हेलमेट कैसे रिमूव करना है, उठाना कैसे है, एम्बुलेंस में कैसे ट्रांसपोर्ट करना है। ये बहुत छोटी चीज़ें हैं, लोग भी मिल जाते हैं आजकल, ऐसा नहीं है कि लोग ही नहीं मिल पाते, पर छोटी छोटी चीज़ें करके बहुत कुछ सुधारा जा सकता है। और ये नतीजा मैं तो कहूँगा, मैं सीधा आपको आश्चर्य लगेगा कि ये चीज़ें यदि रूट लेवल पे सुधर जाती है तो जो मृत्यु दर आप देख रहे हो, राजस्थान का आंकड़ा बहुत डर पैदा करने वाला है। बाईस हजार एक्सीडेंट्स में ग्यारह हजार मृत्यु, आप समझ सकते हो हर दूसरे एक्सीडेंट में मृत्यु। पचास परसेंट पोस्ट क्रैश मृत्यु दर हमारी कमजोर इमरजेंसी केयर को दिखाती है, ट्रांसपोर्ट को दिखाती है। फॉरेन में ये डेटा पच्चीस बीस परसेंट पे है। तो ये post emergency crash care prevention पे काम करना बहुत ही अच्छी बात है। स्कूलों में अवेयरनेस प्रिवेंट कैसे कर सकते हैं, लेकिन जो डेवलप्ड कंट्रीज है वो भी प्रिवेंशन में अभी तक जीरो अचीव नहीं कर पाया। तो हमें पैरेलल में सिस्टम जो पोस्ट क्रैश इमरजेंसी केयर है उसका पैरेलल सिस्टम तो डेवलप करना पड़ेगा।
आपने बताया कि एस एम एस के अंदर एक टीम डेवलप हुई है और वो टीम इस चीज़ को लेकर काफ़ी काम कर रही है। और भी ऐसे कोई सुधार जो आप चाहें कि भाई कि हाँ ये भी ग्रास रूट लेवल तक जाने चाहिए, ये सुधार टर्सरी केयर से निकल करके प्राथमिक लेवल तक भी जाने चाहिए, गांव देहात तक भी जाने चाहिए।
बिल्कुल, मेरा मानना तो ये है कि आप धौलपुर के गांव में आपका एक्सीडेंट हो या एस एम एस से पाँच किलोमीटर पे, जो रेस्पॉन्स है, टीम का रेस्पॉन्स है, आपको ऊपर तक पहुंचने का रेस्पॉन्स है, वो जो रेस्पॉन्स है वो इक्वल होना चाहिए। ये नहीं होना चाहिए कि आपकी किस्मत अच्छी है, आपका राजधानी में एक्सीडेंट हुआ, आपका बाड़मेर धौलपुर में हुआ होता तो मुश्किल होता बचाना। और हाँ, इसके लिए सरकार ने काम जो किए हैं अभी रिसेंटली चार स्किल लैब जयपुर, जोधपुर, बीकानेर, अजमेर में डेवलप की है। धीरे धीरे शायद सभी संभाग पे डेवलप होगी। तो हमारी कोशिश है कि जोन वाइज वहाँ पे जितनी ट्रेनिंग्स हम करवा सके, खासकर पुलिस है, अपने एम्बुलेंस वाले हैं, फर्स्ट रिस्पॉन्डर है, या जो भी इसका पार्ट बनते हैं, उनकी बेसिक ट्रेनिंग्स हम वो करवा सके ताकि हमारे पास पहुंचने वाले मरीज में बचाने की उम्मीद और भी बड़ी हो।
मतलब आप ये चाह रहे हैं कि समाज के साथ साथ जो पैरामेडिकल स्टाफ है उसकी भी ट्रेनिंग पर अब बल देने की आवश्यकता है।
बिल्कुल, इसमें बहुत ही ये विचारणीय विषय है। इसमें पैरामेडिकल स्टाफ है, जो जो उस टीम का हिस्सा है, क्रैश साइट से लेके उसके ट्रांसपोर्ट से लेके सब एक कम्युनिकेशन, जो प्री इंटीमेशन है, हॉस्पिटल में मरीज आ रहा है, अभी क्या होता है क्रैश साइट हुई, उससे नियर बाई वो पहुंचते पहुंचते मतलब या तो उसका ट्रांसपोर्ट में एक जगह पहुंचा, वो कहे नहीं ये फैसिलिटी हमारे पास नहीं है, रेफर कर देते हैं, वो दूसरी जगह रेफर करते हैं, वहां से तीसरी जगह कर दिया जाता है। तो ये जो गोल्डन आवर है ये रेफरल में ही निकल जा रहा है, या तो रोड पे निकल जा रहा है, उस तक सुविधा नहीं पहुंच पा रही रिमोट एरिया की वजह से, या फिर उसके ट्रांसपोर्ट में ही निकल जा रहा है। तो ये ये कट ऑफ करना बहुत ज़रूरी है। जो गोल्डन आवर है वो यदि एक आ, उसको बचाने वाले पर्सन को मिले तो मृत्यु दर बहुत ही सिग्निफिकेंट रेट से कम हो सकती है।
और अंत में मैं चाहूँगा कि हमारे जो युवा हैं और जो सबसे ज़्यादा इसके रोड एक्सीडेंट्स के विक्टिम हैं, उनके लिए आप क्या संदेश देना चाहेंगे?
उन्हीं को सबसे बड़ा संदेश है, आप जो थोड़ी थोड़ी गलती है, जैसे तेज स्पीड में बाइकिंग करना, कार ड्राइव करना, ड्रिंक एंड ड्राइव है, इसका आपका दो मिनट का जो जोश है वो परिवार को हम देखते हैं किस किस हालत में आते हैं, वो बचने के लिए उसका परिवार पूरा गुहार लगा रहा होता है, लेकिन एक लिमिट के बाद एक डॉक्टर भी भगवान नहीं होता, वो भी अपना काम ही कर रहा होता है। तो ऐसी हालत में हम भी सोचने के लिए मजबूर हो जाते हैं कि क्यों ये दो मिनट के चक्कर में ऐसा किया। स्पीड हमेशा कंट्रोल करें, आपकी गलती की वजह से कई बार जो सही चल रहा है उसको भी हानि हो जाती है। तो अपनी आ, उन भावनाओं पे काबू रखें। आपको बहुत ही एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी कुछ करके दिखाना है तो उसके फील्ड बहुत से हैं, आप कुछ अच्छा करके दिखाए, कुछ इनोवेटिव करके दिखाइए। बाइक, कार, बस, इन पे बिल्कुल हीरोइक काम ना करें, मैं यही कहना चाहूँगा। और थोड़ा सोसाइटी में अपना कंट्रीब्यूशन भी दे, खुद से इनिशिएट करके ग्रुप बना के आप ट्रेनिंग्स ले और एरिया में उसके साथी मित्र बने कि हमारे एरिया में जैसे जहाँ पे चिन्हित जोन है कि यहाँ सबसे ज़्यादा एक्सीडेंट्स हैं, वहाँ पंचायत में यूथ आज हर जगह पंचायत में है, फ्री भी बहुत लोग मिल जाते हैं, या अपने काम के साथ भी आप ये कर सकते हो। तो आपको जैसे ही सूचना लगी हमारे आसपास एक्सीडेंट हुआ है तो आप वो ट्रेनिंग ऑलरेडी अपने पास करके रखो। कोई भी आप स्किल लैब्स बनी है वहाँ जाके कर सकते हैं, वीकली वहाँ ट्रेनिंग्स होती है, धीरे धीरे ये हर संभाग लेवल पे आएगी। तो समाज का कंट्रीब्यूशन करें, ना कि उसके पतन का हिस्सा बने।
ये थे डॉक्टर दिनेश गोरा, जो कि एस एम एस ट्रॉमा centre के अंदर ट्रॉमा के सर्जन हैं। और सही बात है, एक ट्रॉमा सर्जन के कोई ड्यूटी our नहीं होते। वो रात में भी ऑपरेशन करता है, वो सुबह भी करता है, वो दोपहर में भी करता है। जब ज़िंदगी की आवश्यकता है तब उन्हें हाजिर रहना है। और युवाओं को जो संदेश दिया है, मुझे उम्मीद है कि युवा उसको फॉलो करेंगे और ग्रुपों में ट्रेनिंग लेने का एक इनिशिएटिव जो उन्होंने विचार रखा है समाज के सामने, उसे साकार रूप में लाएंगे। धन्यवाद।